Hello everyone, I am Anshu Agarwal. I hope आप सभी की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही है और CAT भी हो चुका, आईएफटी भी हो चुका है ना। दोनों एग्ज़ाम में जो भी किया हो अच्छा किया हो तो बहुत अच्छी बात है, बिगड़ गया हो तो बस हल्का सा एनालिसिस कर लो कि गड़बड़ कहाँ कहाँ हुई। मेन ये चीज़ देख लेना कहीं घबरा तो नहीं गए थे, क्योंकि अगर घबरा रहे हो तो आगे के एग्ज़ाम्स में भी दिक्कत है। तो अगर घबरा रहे हो तो खूब सारे मॉक टेस्ट अभी भी दे लो, है ना। XAT के पहले काफ़ी सारे मॉक टेस्ट दे लो तो वो घबराहट जो अंदर की होगी वो निकल जाएगी और कॉन्फिडेंट रहो। और हाँ, आज का वीडियो देखने के बाद आप में कॉन्फिडेंस ज़रूर आ जाएगा, ठीक है। ध्यान से देखना और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ, तो वीडियो ध्यान से सुनोगे तो समझ जाओगे, खास तौर से डिसीजन मेकिंग से रिलेटेड बताने वाला हूँ, तो पूरा ध्यान से देखना तो आपको समझ में आ जाएगा कि अगले बीस दिन आपको करना क्या-क्या है और क्या-क्या नहीं करना, इस पर भी ध्यान देना, क्या-क्या करना है और क्या-क्या नहीं करना है, ठीक है। तो शुरू करते हैं, ठीक है। और अभी भी आप लोग एक बहुत अच्छे परसेंटाइल ला सकते हो, ठीक है। ध्यान से बस चीज़ें फॉलो कर लेना तो आपके बहुत अच्छे परसेंटाइल आ जाएंगे, घबराना बिल्कुल मत, ठीक है। मैं आपके साथ हूँ, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। और हाँ, नए नए जितने भी स्टूडेंट्स ऐड हुए हैं अभी भी बता देता हूँ कि मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाओ, प्लेलिस्ट पे XAT के प्रीवियस सॉल्यूशन देख लो, इससे इजी सॉल्यूशन कहीं नहीं मिलेंगे, है ना। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना अगर आपने देखा हुआ है तो, ठीक है। चलो दो तीन चीज़ ध्यान रखो। देखो ट्वेंटी डेज़ हैं अभी भी हमारे पास, ठीक है। कितने दिन हमारे पास? ट्वेंटी डेज़, और ये हमारा हाँ ट्वेंटी डेज़। अच्छा, सेक्शन कौन कौन से आने मेन अगर बात करें, है ना, एक हमारा वही quantitative aptitude, decision making, decision making कैसे करना है ध्यान से सुन लेना, और वर्बल एबिलिटी। देखो आरसी वाला पार्ट तो आपका अच्छा हो चुका होगा, CAT की प्रिपरेशन कर ही रहो। वर्बल एबिलिटी में थोड़ी वोकैब देख लो और ग्रामर जरूर देख लो, है ना, क्योंकि वोकैब तो देखो ये पता नहीं कहाँ से क्या पूछ ले, ग्रामर देख लो, पैराजम्बल्स इन सबकी अच्छी प्रैक्टिस कर लो, ठीक। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में एक चीज़ ध्यान रखना, अभी भी टाइम में बेसिक अपने पूरे रिवाइज करो। XAT हो गया, CAT हो गया, ये दोनों एग्जाम बेसिक्स के साथ खेलते हैं, है ना, तो बेसिक्स बहुत अच्छे से कर लो, है ना। अच्छा, CAT में प्रोबेबिलिटी नहीं आता था, है ना, तो प्रोबेबिलिटी XAT में जरूर आएगा, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी की थ्योरी बेसिक कर लेना, बेसिक क्वेश्चन ही आएगा। तो बेसिक क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आएंगे, S C F L C M का ये लोग नॉर्मली एक बेसिक क्वेश्चन पूछ लेते हैं, प्रोग्रेशन का आज तक इन्होंने टफ नहीं पूछा, है ना, और प्रोबेबिलिटी ये तीन टॉपिक ऐसे हैं जिनसे ये लोग टफ क्वेश्चन पूछते ही नहीं है कभी भी। तो ये इन तीन टॉपिक से बहुत ईजी क्वेश्चन आएगा, तो इनकी एक आप अच्छा से रिवीजन कर लेना, ठीक है। इतना समझ में आ गया। तो मैथ्स में देखो अभी भी ट्वेंटी डेज हैं, आप टेन डेज का टारगेट बनाओ कि भैया वापस से कोर्स रिवाइज करना है, है ना, टेन डेज में वापस से कोर्स रिवाइज करना है, क्लियर है। अच्छा, आखिरी में एक चीज़ बताऊंगा, मॉक टेस्ट कैसे देना है, है ना, ये ध्यान से सुनना। <clears throat> अब डिसीजन मेकिंग पे आते हैं। देखो डिसीजन मेकिंग में एक चीज़ ध्यान रखो, बहुत काम की चीज़ बोल रहा हूँ और इससे आपको एग्री करना ही पड़ेगा, ठीक है। देखो डिसीजन मेकिंग ऐसी चीज़ होती है, अब मैं इंस्टीट्यूट का नाम तो ले नहीं सकता, है ना, लेकिन XAT की कई बार जब आंसर की आती है फाइनल, और बहुत सारे बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट, आपने बहुत बड़े-बड़े नाम सुने होंगे जो बहुत अपना प्रचार प्रसार भी करो, हम ये हम वो, है ना, उन सबके आंसर की गलत होती है डिसीजन मेकिंग में खास तौर से। और आप अभी उन्हीं के मॉक टेस्ट दोगे और उन्हीं के आंसर की से अपने मॉक के रिजल्ट चेक करोगे, और अगर आपके कम परसेंटाइल आएंगे डिसीजन मेकिंग में तो आपको लगा कि आपको नहीं आता, बल्कि उनको नहीं आता। अरे ये क्या बोल दिया मैंने, प्रूफ है। प्रूफ क्या है, मैंने, अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस भी सुने हो, और ऐसा मैं कई बार आजमा चुका हूँ, है ना, पिछले तीन चार साल से देख रहा हूँ। हर बार क्या होता है, जैसे लास्ट ईयर भी एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट ने अपनी आंसर की रिलीज़ कर दी थी, है ना, और भी लोगों ने की थी। तो हमारी जो एक स्टूडेंट थी, है ना, उसने डिसीजन मेकिंग मुझसे ही पढ़ा था जेड थ्री हंड्रेड में, ठीक है। अब उसने जब आंसर की चेक की तो उसके फोर्टी परसेंटाइल आ रहे थे डिसीजन मेकिंग में, ठीक है, अकॉर्डिंग टू मेनी इंस्टीट्यूट्स, है ना, किसी के हिसाब से फोर्टी आ रहे थे, किसी के हिसाब से forty five, fifty, forty two fifty के रेंज में आ रहे थे, ठीक। लेकिन जब फाइनल XAT का रिजल्ट आया था, है ना, फाइनल, उसके डिसीजन मेकिंग में ninety nine point nine eight percentile था। कितना परसेंटाइल था? Ninety nine point nine eight percentile. तो अब आप खुद सोचो, ये इंस्टीट्यूट जब XAT के आंसर की सही नहीं दे सकते तो इनके मॉक टेस्ट में ये लोग क्या ही देख रहे होंगे। तो एक चीज़ ध्यान रखना कि मॉक टेस्ट में अगर आपके डिसीजन मेकिंग में कम परसेंटाइल आ रहे हो तो उसको इग्नोर करना। हाँ, क्वांट और वर्बल में इग्नोर मत करना। अब इसका तरीका क्या है, इसको कैसे सही करें, तुरंत दिमाग में एक चीज़ आई होगी, है ना, कि हमें कैसे पता चले कि हमारे जो डिसीजन मेकिंग की हमारी अप्रोच कैसी है। तो देखो एक सबसे अच्छा तरीका बता रहा हूँ, डिसीजन मेकिंग में कुछ मत करो, बस आप करो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस और कुछ मत करो। XAT में सिमिलर टाइप के ही क्वेश्चन आते हैं, बस कहानी इधर उधर होती है, मेन जो कंसेप्ट होता है ना वो एक ही होता है। और इनकी ऑफिशियल आंसर की से ही अपने आंसर चेक करना।
और किसी से मत करना, क्योंकि ये जो आंसर की, फिर देखना कि ये लोग किस हिसाब से आंसर लगा रहे हैं, उसी हिसाब से आप अपने आंसर देखना कि कहाँ गलती होती है। तो XAT में डिसीजन मेकिंग की तैयारी सिर्फ और सिर्फ इनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही करना। देखो अगर पिछले छः सात साल के भी कर लिए ना, सिक्स टू सेवन ईयर्स के, तो भी आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो रिवर्स ऑर्डर में चलना, जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी टू कर लिया है ना, स्लाइड पर ट्वेंटी ट्वेंटी टू कर लिया, देन ट्वेंटी ट्वेंटी वन कर लिया, देन ट्वेंटी ट्वेंटी कर लिया, ऐसे चलते चलते मैक्सिमम ट्वेंटी एटीन या ट्वेंटी सेवनटीन तक कर लेना। इससे ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ इतना कर लोगे आपको एक अलग ही लेवल पे कॉन्फिडेंस आ जाएगा और आपके अच्छे परसेंटाइल आ जाएगा, ठीक है। ये चीज़ मेरी बहुत ध्यान से सुन लो, कोई नहीं बोलने वाला, ये सब बोलेंगे हमारा ये अच्छा हमारा वो अच्छा, कुछ नहीं। आपको डिसीजन मेकिंग में सिर्फ यही करना है, यहीं से कॉन्फिडेंस आएगा। कृपा यहीं अटकी हुई थी, ठीक है। वर्बल, इसमें आप मॉक टेस्ट पे बिलीव कर सकते हो। अब ध्यान देना, अब हम बात करते हैं मॉक टेस्ट की। तो एक बार आप अपनी कमियां सुधार लो। कमियां सुधारने का मतलब आपने CAT और आईएफटी में जो भी गलतियां की होंगी उनको थोड़ा सा पॉलिश कर लो, जहाँ जहाँ वीकनेस हो उनको सही कर लो। डिसीजन मेकिंग में मैंने बता ही दिया क्या करो, है ना। उसके बाद मॉक टेस्ट आप एटलीस्ट वन पर वीक तो दो ही दो, ठीक है। नॉर्मली XAT के मॉक टेस्ट सिक्स टू सेवन होंगे, तो उसको इस हिसाब से डिवाइड कर लो कि फिफ्थ जनवरी तक आपके पूरे कंप्लीट हो जाएं, ठीक है। फिफ्थ जनवरी तक कंप्लीट कर लो, उसको प्रॉपर एनालिसिस करना, ठीक है। इतना काम कर लो, देखना ऑटोमेटिक आपके अच्छे परसेंटाइल आएंगे। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखो, बेसिक अच्छे करोगे तो ही परसेंटाइल आएगा। शॉर्ट ट्रिक और इन सब के चक्कर में भगोगे हमेशा पछताओगे। और देखो XAT में टाइम की कोई लिमिट नहीं है। देखो सेवेंटी फाइव टू एट्टी की रेंज में आने वाले क्वेश्चन है ना, ऊपर नीचे एक दो क्वेश्चन कई बार ही हो जाता है, मैक्सिमम नाइन्टी तक जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं जाता है ना, वैसे नाइन्टी भी नहीं जाएगा, है ना, इस रेंज में आएगा। और थ्री आवर्स वो आपको दे रहा है, मोर देन इनफ टाइम है। तो जैसे कि CAT में तो देखो टाइम लिमिट फिक्स होती है हर सेक्शन की, आईएफटी में आपको खुद से डिसाइड करना पड़ता है, लेकिन नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा होते हैं, है ना। इस बार भी हंड्रेड टेन क्वेश्चंस थे, है ना, और दो घंटे, इधर तीन घंटे मिल रहे हैं और क्वेश्चन आपको मैक्सिमम एट्टी पूछने वाला है वो। उसमें क्वांट में भी कमी रहेंगे, लेस देन थर्टी सब में रहने वाले हैं। तो आराम से आपके पास टाइम ही टाइम है, टाइम की कोई कमी नहीं है, है ना। तो टाइम इसमें मोर देन इनफ मिलेगा, बस आप अपने बेसिक स्ट्रॉन्ग कर लो, आपका XAT बहुत अच्छा चले आएगा। तो वो जो स्पीड वाला चक्कर है ना, स्पीड वाला चक्कर इसमें ज़्यादा नहीं है, तो इसको आप इग्नोर कर सकते हो। इसमें आप बस कंसंट्रेशन से पेपर दो, आपका अच्छा चले जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा, है ना। और हाँ, अगर अभी तक वीडियो देख रहे हो, ठीक, और आप लोग हमारा कोर्स लेना चाहते हो, अपने फ्रेंड्स को बताना चाहते हो तो देखो, अरे हो क्या गया, जब भी कोर्स की बात कर रहा हूँ तो मेरे स्लाइड इधर उधर भाग रही। हमारी website cat I P mat dot com, next year CAT देना हो तो स्लैश CAT ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। अच्छा, CAT 2023 का मतलब है इसमें CAT XAT I F T CMAT सब कुछ कवर हो जाएगा, है ना। उसके नेक्स्ट ईयर जिनको प्रिपेयर करना तो स्लैश CAT 2024, यहाँ पे जाके आप कोर्स परचेस कर सकते हो। और हाँ, अगर अभी तक जेड थ्री हंड्रेड परचेस नहीं किया है तो जल्दी से कर लो, क्योंकि हमारे ही जो स्टूडेंट्स रहेंगे जेड थ्री हंड्रेड के, है ना, स्लैश जेड थ्री हंड्रेड, इन्हीं को हम लोग फ्री में प्रोवाइड करेंगे जेड ट्वेंटी ट्वेंटी वन के डिसीजन मेकिंग के सॉल्यूशंस और जेड ट्वेंटी ट्वेंटी टू की डिसीजन मेकिंग के सॉल्यूशंस, है ना, उन 10 वीडियोस के अलावा, है ना। तो अभी तक परचेस नहीं किया हो तो यहाँ पे जाके आप वो भी परचेस कर सकते हो। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching this video.